The shuttle lost contact with NASA at about nine A M. अब जो स्पेस शटल जिसके अंदर कल्पना चावला और बाकी के क्रू मेंबर्स थे, वो स्पेस शटल ने का कांटेक्ट जो है वो नासा से छूट गया। अब नासा क्या है? National Aeronautics and Space Administration, right, ये उसका फुल फॉर्म है नासा का, National Aeronautics and Space Administration. तो the shuttle lost contact with NASA, shuttle का, स्पेस शटल का कांटेक्ट नासा के साथ छूट गया नाइन एम को, मतलब नौ बजे। As it came in for landing, जब वो लैंडिंग करने ही वाला था तब, it was flying at an altitude of over 200,000 feet and that means 2 lakh feet and travelling at over 20,000 kilometre per hour. अब ये जो <clears throat> स्पेस शटल है, बताया कि स्पेस शटल है वो उड़ रहा था कितनी ऊंचाई पर, तो 2 लाख फीट हाइट पर, यानी कि टू हंड्रेड थाउजेंड यानी 2 लाख फीट हाइट पर ये, अ, स्पेस शटल उड़ रहा था और ये 20,000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ रहा था स्पेस शटल, वो नीचे आ रहा था। When ground control lost contact with the shuttle, जब स्पेस शटल के साथ ग्राउंड कंट्रोल का जो कॉन्टैक्ट था वो छूट गया। Columbia had lifted off on 16 January 2003। अब कोलंबिया जो है स्पेस शटल वो लैंड ऑफ, यहाँ से टेक ऑफ कब हुआ था, तो 16 जनवरी 2003 को, from the Kennedy Space Center, Kennedy Space Center से, फ्लोरिड-, फ्लोरिडा से। It had stayed in orbit for 16 days, और ये स्पेस शटल 16 दिन तक अपने ऑर्बिट में रहा था। And the 7 member crew conducted 80 experiments. तो ये अपने ऑर्बिट में 16 दिन तक घूमता रहा था, मतलब कि स्पेस शटल अपनी ऑर्बिट में 16 डेज तक स्पेस में रहा और उसके जो 7 मेंबर्स है क्रू, वो 7 मेंबर्स क्रू के जो थे उन्होंने 80 एक्सपेरिमेंट्स किए before it began its downward journey. जब स्पेस शटल स्पेस में से वापस आया उससे पहले वो 16 दिन तक स्पेस में रहा और ये 16 दिन तक स्पेस में रहा, उस दरमियान सातों मेंबर्स ने 80 जितने एक्सपेरिमेंट्स कंडक्ट किए स्पेस में और उसके बाद उन्होंने अपनी वापस जर्नी शुरू की, विच एंडेड इन ट्रेजेडी, जिसका अंत बहुत ही दुखद हुआ। This was Columbia's twenty eight space flight, और ये कोलंबिया की पहली दूसरी नहीं, लेकिन वैसे कोलंबिया की तो ये ट्वेंटी एट स्पेस फ्लाइट थी, राइट। तो स्पेस शटल जो था कोलंबिया, उसकी ये 28वीं उड़ान थी। And the shuttle was said to be good for 100 flights, और ऐसा माना जाता था कि ये शटल है वो और 100 जितनी फ्लाइट्स के लिए बहुत ही अच्छा था, उसमें कोई खामी या कोई प्रॉब्लम नहीं था।
Kalpana Chawla said that she never dreamed as a child in Karnal that she would cross the frontiers of space. अब हम सबको पता है कि Kalpana Chawla, we all know her for to be an astronaut. देखो एस्ट्रोनॉट क्या होता है? एस्ट्रोनॉट मतलब एक ऐसा पर्सन जो स्पेस में ट्रैवल करता है, a person who travels in spacecraft. जो इंसान स्पेस क्राफ्ट में ट्रैवल करता है उसे हम एस्ट्रोनॉट कहते हैं, अंतरिक्ष, अंतरिक्ष यात्री। <clears throat> तो कल्पना चावला सेड, कल्पना चावला ने कहा कि she never dreamed, उसने कभी भी ऐसा सपना नहीं देखा था as a child in Karnal, Karnal में एक बच्ची होने के नाते उसने ऐसा कभी सपना नहीं देखा था कि she would cross the frontiers of space, कि वो जो स्पेस की बाउंड्रीज है, फ्रंटियर्स ऑफ स्पेस, यहाँ पे फ्रंटियर्स का मतलब आपको समझना है बाउंड्री। <clears throat> तो कल्पना चावला ने बचपन में कभी भी ऐसा सपना नहीं देखा था कि जो स्पेस की बाउंड्री है उसे वो कभी क्रॉस करेगी बड़ी होकर, यानी कि वो उसने ऐसा बचपन में सपना नहीं देखा था कि वो बड़ी होकर कोई एस्ट्रोनॉट बनेगी और स्पेस में ट्रैवल करेगी। It was enough that her parents allowed her to attend engineering college. <clears throat> उसके लिए इतना ही इनफ था कि उसके पेरेंट्स ने उसे अलाउ किया था इंजीनियरिंग कॉलेज को अटेंड करना। After she graduated from Tagore school, मतलब कल्पना चावला जब उन्होंने टैगोर स्कूल से ग्रेजुएशन पूरा कर दिया और उसके बाद उसके पेरेंट्स ने उसे अलाउ किया इंजीनियरिंग कॉलेज अटेंड करने का, उसके लिए इतना ही इनफ था। तो she did not imagine more than that, उससे ज़्यादा उसने कुछ इमेजिन नहीं किया था क्योंकि इसलिए उस, अ, कल्पना के लिए इतना इनफ था कि उसके पेरेंट्स ने उसे अलाउ कर दिया इंजीनियरिंग कॉलेज को ज्वाइन करने का। मतलब ये दिखाता है कि ये एक ऐसा समय था जहाँ पे लड़कियों को बहुत ज़्यादा, अ, पढ़ाई करने के लिए या फिर बहुत ही ज़्यादा परमिशन सोसाइटी में नहीं दिया जाता था, और ऐसे समय में कल्पना को इंजीनियरिंग कॉलेज है वो ज्वाइन करने दिया, कल्पना के लिए ये बहुत ही इनफ था, राइट, कि उसके पेरेंट्स ने उसे अलाउ किया इंजीनियरिंग कॉलेज ज्वाइन करने के लिए जब उन्होंने ग्रेजुएशन कर लिया टैगोर स्कूल से तब। <clears throat> Second, after a bachelor of science degree in aeronautical engineering, Kalpana Chawla ने जब बैचलर ऑफ साइंस डिग्री पूरी कर ली एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में, उसके बाद against great opposition from her father, उसके फादर का बहुत ही विरोध हुआ, उसके बावजूद she went for a masters degree to the United States of America. मतलब उसके फादर ने विरोध किया काफ़ी सारा, <clears throat> फिर भी कल्पना चावला अपनी मास्टर डिग्री पूरी करने के लिए यूएसए गई। She later earned her PhD in aerospace engineering, और वहाँ पर जाकर उन्होंने पीएचडी की डिग्री हासिल की। Kalpana Chawla was the first Indian American woman astronaut. Kalpana Chawla वो पहली इंडियन अमेरिकन वुमन एस्ट्रोनॉट बनी। अभी मैंने समझा एस्ट्रोनॉट का मतलब a person who travels in spacecraft. तो कल्पना चावला वो सबसे पहली इंडियन अमेरिकन एस्ट्रोनॉट बनी। To blast off To blast off, blast off का मतलब होता है टेक ऑफ। यहाँ पे ब्लास्ट ऑफ का मतलब होता है take off. You can see to blast off the launch pad at Cape Carnival, Carni, to launch pad at Cape Canaveral, Canaveral, Florida and participate in a successful mission in space. फिर से देखिए पूरी लाइन को, क्या कहते हैं कि Kalpana Chawla was the first Indian American woman astronaut. Kalpana Chawla वो पहले इंडियन अमेरिकन एस्ट्रोनॉट थे to blast off from, to blast off मतलब कि to take off, to take off from launch pad at Cape Canaveral Florida. तो जिन्होंने सबसे पहले फ्लोरिडा से, अ, टेक ऑफ किया था, ऐसी वो फर्स्ट इंडियन अमेरिकन वुमन थी। And participate in a successful mission in space, और जिन्होंने यह जो सक्सेसफुल मिशन रहा था स्पेस में उसमें पार्टिसिपेट करने वाली वो पहली इंडियन अमेरिकन वुमन थी। Her family from India cheered along with staff at the Kennedy Space Center. उसकी फैमिली ने चीयर किया, अ, स्टाफ के साथ साथ, अ, केनेडी स्पेस सेंटर से। As they watched the Columbia lift off, जब उन्होंने कोलंबिया को लिफ्ट ऑफ हुए देखा तो, अ, कल्पना की फैमिली ने भी, अ, बहुत चीयर किया कल्पना को इतनी सफलता के लिए।